नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कंशन भारत वाज और आप देख रहे हैं हमारा ये टिप चानल जीवन कोश बढ़ता हुआ वजन और मोटापा आज एक आमसी लेकिन बड़ी समस्या बन गई है इसमें कोई शक नहीं कि मोटापा कहीं शाररिक बिमारियों का कारण बनता है ऐसे में लोग वजन कंट्रोल करने के लिए कहीं प्रयास करते हैं जैसे रनिंग, वॉक, एक्सराइज, योग, डाइटिंग और भी बहुत ज़ादा इन सभी के अलावा यदि आप अपनी डाइट में कुछ चीजें शामिल करेंगे तो आपको ज्यादा बहतर रिजल्ट मिलेंगे और आप हल्दी तरीके से वजन कम भी कर पाएंगे इन में से एक चीज है नारियल पानी नारियल पानी एक पावरफुल एनरजी ड्रिंक है जो वजन कंट्रोल करने में मदद करता है इसके अलावा इसमें बहुत से पोशक तत्व मौजूद होते हैं जो शरीर में फैट को एकत्रित होने से बचाते हैं तो चलिया आपको बताते हैं कि वजन घटानी के लिए नारियल पानी क्यूं फाइदे मंद है मेटबॉलिक रेट बढ़ा सकता है कम मेटबॉलिक रेट वाले लोगों में मोटापा बढ़ने का अंदेशा ज्यादा रहता है भले ही वो कितना कम भी क्यूं ना खाएं रिसर्च में ये पता चला है कि नारियल पानी में फिक्टोज और ग्लुकोस होता है जो मेटबॉलिजम को एनरजी प्रदान करता है इसलिए नारियल पानी पीने से मेटबॉलिजम दर को बढ़ाने में मदद मिलती है मेटबॉलिजम को बढ़ा कर मूटा होने या फिर वजन बढ़ने के खत्रे को दूर किया जा सकता है शरीर में कॉलिस्ट्रॉल बढ़ने से ये धमनियों में जम कर रक्त प्रभाव को रोक सकता है और रिदे घात का कारण बन सकता है वही नारियल पानी खराब कॉलिस्ट्रॉल को नियंतरण करने में मदद करता है इसकी पुष्टी करने के लिए चूहु पर किया एक रिसर्च है इस रिसर्च में ये पाया गया है कि नारियल पानी का सेवन करने से कुल कॉलिस्ट्रॉल और LDL यानि खराब कॉलिस्ट्रॉल के स्तर में कमी आ सकती है इस प्रकार नारियल पानी से कॉलिस्ट्रॉल को नियंतरित कर फैट बढ़ाने वाले टीशूस को भी कम किया जा सकता है इससे वजन को बढ़ने से रोकने में मदद मिल सकती है इंसुलिन में सुधार करता है इंसुलिन का स्तर असंतुलित होने से मदुमय की समस्य हो सकती है जिसे मोटापा बढ़ सकता है वही नारियल पानी का सेवन इंसुलिन के स्तर को सुधारने में मदद कर सकता है रिसर्च में ये पाया गया है कि नारियल पानी में पाय जाने वाले एंटी आक्सिडेंट गुण इंसुलिन के सर को सुधाने में मदद कर सकते हैं इससे मोटापे के बढ़ने की आशंका को कुछ हद तक कम किया जा सकता है भूख कंट्रोल करता है नारियल पानी में मौजूद फाइबर पेट को लंबे समय तक भरा रखता है जिसके कारण बार-बार अनहल्दी खाने की ट्रेविंग नहीं होती इस प्रकार ये भूख को कंट्रोल करता है और वजन को बढ़ने से रोकता है इसके अलावा ये फैट को भी एक अत्रित होने से रोकता है जब कोई अपना वजन कम करना चाहता है तो सबसे पहले वो लो काप फूड लेना शुरू करता है और नारियल भी एक ऐसा ही फल है जिसमें काप्स की मात्रा कम होती है जिससे वजन कम करने में साहिता मिलती है इसके अतिरिक्त नारियल में anti-inflammatory गुण होते हैं और ये omega-3 fatty acid से भरपूर होता है नारियल के तेल में भोजिन को पकाने से आपके शरीर को बहुत सारे पोशक तत्व मिलते हैं आयोडीन की कमी के कारण thyroid गृंती प्रयाप्त हार्मोन्स का निर्मान नहीं कर पाती जिससे हाइपोथायरिजम हो सकता है हाइपोथायरिजम होने पर शरीर का वजन बढ़ने लगता है इस समस्या को दूर करने में नारियल पानी का सेवन फायदे मंद हो सकता है रिसर्च में ये पाया गया है कि नारियल पानी में पाय जाने वाले पोशक तत्वों में आयोडीन की कुछ मात्रा पाय जाती है नारियल पानी में पाया जाने वाला आयोडीन थायरिज हार्मोन को फायदा पहुचाने वाले एक खटक के रूप में कार्य करता है इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि थायरिट फंक्शन में नारियल पानी फायदेमंद हो सकता है डी हाइडरेशन की स्थिती तब बनती है जब इस शरीर में पानी की मात्रा कम हो जाती है ऐसा अकसर गर्मियों के दिनों में या फिर प्रयाप्त मात्रा में पानी ना पीने के वजह से होता है इस समस्या में नारियल पानी फायदेमंद हो सकता है ये पानी की कमी को दूर करने में अविशक भूमिकान निभा सकता है इसके अलावा नारियल पानी का सेवन करने पर ये शरीर को हाइडरेट करने में भी मदद करता है जो लोग वयाम करते हैं या फिर जिम करते हैं उन्हें वरकाउट करने के बाद नारियल पानी जरूर पीना चाहिए तो चलिए अब बात करते हैं मोटा पा कम करने के लिए नारियल पानी का उप्योग कैसे किया जाए वेट लॉस के लिए नारियल पानी को सीधा पिया जा सकता है इसके अलावा नारियल पानी को अन्य जूस के साथ भी मिक्स करके पिया जा सकता है नारियल पानी में नीबू, पोदीना और शहद मिला कर भी पी सकते हैं मैंगो शेक में नारियल पानी मिला कर पी सकते हैं ये ना समझे कि मैंगो शेक आपका वजन बढ़ाएगा तो देखा आपने नारियल पानी कैसे हमारा वजन घटाने में हमारी मदद कर सकता है फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही लेकिन ऐसी ही कई अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए